आज जो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए और एक कान्हा जी की नैपी लेकर आई हूँ नए तरीके से। तो उसके लिए मैंने ये ऊन ली है, ये रानी कलर की और ये सी ग्रीन कलर की ऊन ली है और दोनों मेरी बेबी वूल है, बेबी वूल ली है। तो मैं स्टार्ट इससे करूँगी। ये देखिए यहाँ पे मैंने नोट लगा लिया और ये मैं एक नंबर से बना रही हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। यहाँ पे मैंने सात चैन ली हैं और उसके बाद एक लूप बनाया अपना। देखिए एक, दो, ये तीसरी चैन में मैं यहाँ पे double crochet, half double crochet लूँगी और यहाँ पे पूरे प्रॉपर ये देखिए एक, दो, तीन, चार और पाँच। ये देखिए यहाँ पे मेरे पांच डबल हाफ डबल क्रोशिया हो गए। उसके बाद यहाँ पे मैं दो चैन लूँगी, फिर इसको पलटना है, फिर यहाँ पे ये देखिए एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच, और एक हमारा ये चैन वाला है। तो हमारे देखिए ये हमारा इस तरह से हो गए, पांच डबल क्रोशिया हो गए। इसी तरह से मुझे यहाँ पे छह लाइन बनानी है, एक, दो, ऊपर छः, चार लाइन और बनानी है। ये देखिए मेरा यहाँ पे यहाँ तक हो गया है। अब हम करेंगे क्या, यहाँ पे मैंने दो चैन ले ली है। अब शुरू में जहाँ से मैंने चैन स्टार्ट किया है वहीं पर ही देखिए एक हाफ डबल क्रोशिया यहाँ पे लिया है, फिर एक सिंगल लिया है, फिर एक सिंगल लिया है, फिर दो के बाद तीसरे में दो हाफ डबल क्रोशिया लिए हैं, फिर सिंगल लिया है डबल क्रोशिया, फिर सिंगल लिया है, फिर दो हाफ डबल क्रोशिया लिए, एक, दो। ये देखिए इस तरह से हमारा ये हमारा आएगा। अब सेकंड लाइन भी एक, दो इसी तरह बनेगी। यहाँ पे एक, एक मैंने इधर इसलिए लिया है क्योंकि एक हमारा ऑलरेडी पहले चैन वाला है। तो ये देखिए डबल क्रो वो हाफ डबल क्रोशिया के ऊपर हाफ डबल क्रोशिया और जहाँ पे बीच में हमारा आएगा वहाँ पे दो डबल क्रोशिया। ये देखिए यहाँ पे हमारे दो डबल क्रोशिया आएंगे, ये इस तरह से। ये हमारा यहाँ पे भी हमने छः लाइन दी, यहाँ पर भी हम छः लाइन करेंगे। इसी तरह से फंदे तीन साइड, दो साइड उस साइड में और एक साइड बीच में बढ़ाते हुए बनाना है। ये देखिए मेरा हो गया। अब यहीं से मैं दूसरा कलर लगा के इसका आउटर बॉर्डर करना है तो वो करूँगी। ये देखिए ये इस तरह से थोड़ा इसको हम खींच लेंगे और ये दोनों फंदों को साथ में रखेंगे, दोनों धागों को। ये देखिए दोनों धागों को साथ में रख के यहाँ पे दो सिंगल स्टिच, फिर आगे वाली में जो हर एक लाइन है यहाँ पे हमारी उसमें सिंगल स्टिच करना है। ये देखिए, और ऊन को हमें ये अंदर ही ले लेना है ताकि ये हमारा बाहर ना आए। ये देखिए इस तरह से, और हर एक लाइन में से ले लेना है इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से ये हमारा आउटर बॉर्डर हो जाएगा पूरा। ये देखिए अब ये देखिए ये हमारा इस तरह से हो गया है। अब हमें कॉर्नर बनाना है। कॉर्नर बनाना कैसे है, देखिए यहाँ पे मैंने एक लिया है सिंगल स्टिच, एक और लेंगे, फिर यहाँ पे दो और लेंगे, मतलब कि टोटल हमें यहाँ पे चार लेने हैं। ये देखिए फिर उसके बाद यहाँ पे हमें फिर सिंगल स्टिच लेना है। देखिए एक में से दो, ये हमें इस तरह से बनाते हुए पूरा राउंड यहाँ तक पूरा बराबर कर लेना है। ये देखिए मेरा यहाँ तक हो गया। अब यहाँ पे जो हम लेंगे हर एक चैन में से सिंगल स्टिच लेंगे। ये देखिए हर एक उसमें से जो मैंने हाफ डबल क्रोशिया बनाया तो हर एक में से एक एक लेंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हमें दो दो नहीं करना है, यहाँ पे हमें एक एक करना है इस तरह से। ये देखिए ये हमारा बन के नैपी तैयार हो गई है। ये देखिए अब ये देखिए यहाँ पे लास्ट में दो डबल, दो सिंगल स्टिच और एक चैन लेके यहाँ पे मैं इसको बंद कर दूंगी। यहाँ पे इसको अब कट कर लेंगे। ये हमारा बनके तैयार हो गई है। अब हम डोरी बनाएंगे इसकी। ये देखिए यहाँ पे मैं इसको अंदर ले लेती हूँ ताकि ये हमारा अंदर ही रहे और बाहर धागा ना आए। ये देखिए ये यहाँ पर इस तरह से हो गई है। और जितने भी यहाँ पे मेरे थ्रेड हैं जो एक्स्ट्रा निकले हुए हैं सबको मैं कट कर दूंगी ताकि हमारा अच्छा लगे, क्योंकि धागे निकले हुए होते हैं वो चीज़ अच्छी नहीं लगती है। अब ये देखिए इस तरह से हम इसको देख लेंगे कहाँ पे क्या है, मतलब कि सेंटर कहाँ पे। अब ये देखिए यहाँ पे इस तरह से हमने लिया, यहाँ पे अब हम यहाँ पे डोरी बनाएंगे। ये देखिए इधर, तो यहाँ पे एक डोरी इधर, एक डोरी इधर बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने नॉट लगा लिया। अब यहाँ पे मैं कॉर्नर से लूँगी और कॉर्नर से लेने के बाद यहाँ पे ये देखिए इस तरह से लूप बनाऊंगी और इसको धागे को मैं थोड़ा उनको ये जो निकली हुई है इसको भी इसी के अंदर ले लेंगे ताकि ये हमारा बाहर ना आए। ये देखिए यहाँ पे फिर मैं पच्चीस, आप पच्चीस तीस बना सकते हैं, मैं यहाँ पे पच्चीस बनाऊंगी चैन। ये देखिए यहाँ पे मैंने डोरी बना ली। अब हम इसको कान्हा जी को पहनाएंगे कैसे, ये हम इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे हम जैसे बच्चों को पहनाते थे, ये देखिए सेम वैसे ही इसको हमें नैपी को पहनानी है। जहाँ हमने चैन ली थी वहीं से इसको निकालना है हमें। ये देखिए ये इस तरह से हम यहाँ पे डोरी को बना लेंगे, लगा लेंगे। ये देखिए और ये हमारा इस तरह से फिर ये हमारी बंद के तैयार हो जाएगी। ये देखिए नैप एक हमारी लंगोट बन के तैयार हो गई है। ये देखिए ये हमारी बनके तैयार हो गई है। अब आप बताइए आपको ये कैसी लगी है। अगर आपको ये पसंद आई है और मेरा बनाने का, बताने का तरीका आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये कैसी लगी है। जो भी मेरे नए दर्शक हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल नोटी को भी दबाइए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं एक और नई वीडियो में नए डिजाइन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।